नमस्कार, मैं आस्था श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Loknaad. आइए डालते हैं आज की खास खबर पर नजर।
ग्वालियर कमला राजा चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से न्यायालय में लगाए गए स्थगन आदेश के आवेदन को कोर्ट ने खारिज कर दिया है। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनके पारिवारिक सदस्यों द्वारा रन किए जा रहे कमला राजे चैरिटेबल ट्रस्ट के मामले में दावा किया गया है कि जिस स्थान पर महालेखाकार कार्यालय के सामने से सिटी सेंटर इलाके को जोड़ने वाला रेलवे ओवरब्रिज बना है, वह ज़मीन ट्रस्ट की है और यह ज़मीन सरकार ने अपने उपयोग में ले ली है। इसलिए सरकार करीब सात करोड़ रुपए का मुआवजा ट्रस्ट को अदा करे। यह मामला कोर्ट में फ़िलहाल विचाराधीन है और दस्तावेजों का परीक्षण किया जा रहा है। इस बीच कमला राजे चैरिटेबल ट्रस्ट ने मामले में यथास्थिति बनाए रखने के लिए कोर्ट से स्थगन मांगा था, लेकिन कोर्ट ने यह कहते हुए कमला राजे चैरिटेबल ट्रस्ट का आवेदन खारिज कर दिया कि यह ज़मीन सरकारी है, जिस पर महालेखाकार और सिटी सेंटर क्षेत्र को जोड़ने वाला पुल बना हुआ है और यह जनहित के काम आ रहा है। ऐसे में लोक उपयोगी एजी ऑफ़िस पुल के मामले में ट्रस्ट को कोई स्थगन नहीं दिया जा सकता और यह ज़मीन सरकारी है। यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुँचा था। वहाँ से इसे पुनः सुनवाई के लिए वापस जिला एवं सत्र न्यायालय ग्वालियर भेजा गया है। इस मामले में शासकीय अधिवक्ता धर्मेंद्र शर्मा एवं जगदीश साक्यवार ने बताया कि सिटी सेंटर क्षेत्र के तहसीलदार ने इस भूमि के सरकारी होने के संबंध में सन 1950 के कई दस्तावेज़ पेश किए हैं। ट्रस्ट का कोई मुआवजा संबंधी आवेदन भी विचार योग्य नहीं है। फ़िलहाल कोर्ट के द्वारा स्टे आवेदन को निरस्त करने से कमला राजे चैरिटेबल ट्रस्ट को बड़ा झटका लगा है।
की गाड़ी में रखे हैं।
जी अ, क्या कुछ मामला था क्या कुछ इंस्ट्रक्शन आए हैं और क्या कुछ अ, कहा गया था अपील किस किस तरह की थी?
ये जो झांसी रोड पर एजी ऑफिस पुल बना हुआ है, ये सिंधिया जी ने इसके लिए एक दावा पेश किया था कि ये ज़मीन हमारी है और उसको उसमें उन्होंने सात करोड़ रुपए का मुआवजा शासन से मांगा था। उनका जो आज आवेदन लगा हुआ था, जिस पर कि अस्थायी रूप से निषेधाज्ञा मांगी थी उन्होंने, स्टे की गुहार लगाई थी माननीय न्यायालय से, तो हमारी तरफ से शासन की ओर से पक्ष रखा गया उसमें कि ये पुल जनता की, आम जनता के हितार्थ है और इसमें कि ये लगभग पचास साल से बना हुआ है और ये ज़मीन पूरी शासकीय है। इसमें किसी भी प्रकार का सिंधिया जी का ना तो अभी आधिपत्य है, ना ही उनकी कोई अभिरक्षा उसमें है, कस्टडी में है। इसलिए इनको किसी भी प्रकार का स्टे दिया जाता है तो उस पर आम जनता के हितों में प्रभाव पड़ेगा और आवागमन में अवरुद्धता पैदा होगी।
क्यों मांगा था स्टे क्या वजह थी?
इनका कहना यह है कि हमारी पुश्तैनी ज़मीन है और इसका मुआवजा मांगा है इन्होंने और जो कुछ ज़मीन बची है उस पर स्टे मांगने मांगना चाहा था, तो न्यायालय ने उनके आज आवेदन निरस्त कर दिया है, यह कहते हुए कि ये लोकहित के संबंधित मामला है और ये ज़मीन शासकीय है दस्तावेजों में, इसलिए आपको स्टे नहीं दिया जाता।
ठीक। ठीक।
ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स जैसे कि इंस्टाग्राम और फेसबुक को भी आप फॉलो कर सकते हैं।